How to fix Redmi 4 app has stop problem. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो ये प्रॉब्लम जो है दोस्तों आपको एप्लीकेशन की वजह से आते हैं, ऐप हैज़ स्टॉप। तो ऐप हैज़ स्टॉप यानी दोस्तों आपका कोई भी एप्लीकेशन हो सकते हैं, जैसे कि पिक्सल लैब हो गया, गूगल ड्राइव हो गया, मोबाइल लेजेंड, गेमिंग वगैरह, ठीक है, जो कुछ भी एप्लीकेशन है उसमें हो सकते हैं, यूट्यूब भी हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है और कैसे प्रॉब्लम को फिक्स करना है, आज की इस वीडियो पर मैं आपको यही सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। अगर आपको प्रॉब्लम जो है वो फिक्स करना है, वीडियो को अंत तक जरूर देखें और सॉल्यूशन को फॉलो करें। वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें क्या करना है, अगर कोई भी एप्लीकेशन स्टॉप हो जाते हैं तो जाइए मोबाइल सेटिंग पर, ठीक है। मोबाइल सेटिंग पर जाने से पहले दोस्तों आपको एक चीज़ और कर लेना है, वो है प्ले स्टोर का काम। प्ले स्टोर पे जाइए और प्ले स्टोर में जाके दोस्तों आप उस एप्लीकेशन को सर्च करें जो फोर्स स्टॉप हो रहा है या फिर स्टॉप हो रहा है, ठीक है। तो उस एप्लीकेशन को सर्च करें और अपडेट कर दे। जैसे कि हो गया पिक्सल लैब, तो पिक्सल लैब है तो ऊपर सर्च में जाइए, टाइप करें पिक्सल लैब और उसको अपडेट कर दे। अगर कोई गेम है, कोई गेम एप्लीकेशन, तो उसको जाके अपडेट कर दे, ठीक है। उससे भी काम बन जाएगा और Problem Solved हो जाएगा। अगर उससे काम बनता है तो ठीक है, नहीं होते तो आप सेटिंग पर जाइए, स्क्रॉल डाउन करें और यहाँ पर आपको और भी ज़्यादा स्क्रॉल डाउन करना है मैनेज ऐप तक। तो मैनेज ऐप पर जाइए और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जाइए, यहाँ पर जाने के बाद आपको जो है वो एप्लीकेशन सर्च करना है। जैसे कि मैंने कहा था आपको कोई एप्लीकेशन हो सकते हैं या फिर यहाँ पर कोई गेमिंग का एप्लीकेशन हो सकते हैं, ठीक है। तो बस चलिए यहाँ पर मोबाइल एजेंट का एग्जांपल ले लेते हैं। अगर मोबाइल एजेंट स्टॉप हो जाते हैं तो आपको क्या करना है, फोर्स स्टॉप करना है और इसका डेटा क्लियर कर देना है। लेकिन मोबाइल एजेंट का अगर आप डेटा क्लियर करते हैं तो रिसोर्स डिलीट हो जाते हैं, तो आप वो भी नहीं कर सकते। बस फोर्स स्टॉप कर दीजिए और उसका जो कैश है उसको क्लियर कर दीजिए, काम बन जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है पिक्सल लैब पर, तो आपको क्या करना है, फोर्स स्टॉप तो करना ही है, क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा करके ओके कर देना है। उसके बाद उसके परमिशन जो रहेगा उसको अलाउ कर दीजिए और उसके बाद बैक कीजिए, मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, Problem Solved, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पर जो है प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। और दोस्तों साथ ही साथ अगर आपका मोबाइल सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट वर्जन का नहीं है तो अबाउट फ़ोन पर जाए, सिस्टम अपडेट पर क्लिक करें और सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दे। सॉफ्टवेयर अपडेट करते ही आपका जो प्रॉब्लम जो इशू है वो फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है यहाँ पर प्रॉब्लम को सॉल्व आउट कर सकते हैं। तो बस दोस्तों ये एक सही तरीका था जो कि मैंने आपको बता दिया है। इसके मदद से आप कोई भी एप्लीकेशन जो स्टॉप हो रहा है उसको फिक्स कर सकते हैं। इसके रिलेटेड पर अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू है तो आप हमें कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके बता सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.